कुल्फी। गर्मियों की एक ख़ास sweet dish kulfi, tasty और हेल्दी भी। लेकिन दोस्तों, आप सबने शायद ही कभी अपने घर पर कुल्फ़ी बनाई हो। बाज़ार में जाकर आपने कुल्फ़ियाँ बहुत खाई होंगी, आप बनाइए अपने घर पर और यकीन मानिए ये आज तक आपने जितनी भी बाज़ार में खाई होंगी उससे कहीं ज़्यादा tasty कुल्फ़ी बनने वाली है, बहुत ही tasty. शुरू करते हैं, देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। इंग्रेडिएंट्स में सबसे ख़ास इंग्रेडिएंट खोआ, बढ़िया क्वालिटी का ताज़ा खोआ आपको लेना है और साथ में आपको लेना है ब्रेड। अजीब सा लगता है ब्रेड, कुल्फ़ी में ब्रेड क्या काम करेगी? जी हाँ, ये इसका एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट है। और चाहिए आपको दूध, बढ़िया क्वालिटी का दूध, कच्चा दूध लेना है इसमें और इस दूध को उबालना नहीं है। अच्छा क्वालिटी का ताज़ा दूध लीजिए, कम से कम सिक्सटी टेस्ट वाला। और आपको चाहिए चीनी, नॉर्मल चीनी, बढ़िया दानेदार चीनी। और खोआ अगर आपका असली है, बढ़िया क्वालिटी का है, दूध आपका बढ़िया क्वालिटी का है, तो तीन गुना दूध चाहिए आपको खोए से और चीनी आपको खोए के बराबर। और साथ में फलूदा बनाने के लिए हम यूज़ करेंगे रेडीमेड मिलने वाली वर्मिसिली, जिसे हम कहते हैं जवे। और गार्निशिंग के लिए पिस्ता, चिरौंजी और कटे हुए बादाम। बादाम को बिल्कुल बारीक बारीक काट लेना है, पूरा साबुत रखा हुआ बादाम इसके ऊपर अच्छा नहीं लगता। शुरू करते हैं इसकी रेसिपी। आसान है, थोड़ा सा टाइम कंज्यूमिंग है लेकिन बहुत आसान है। कुछ खास टेक्निकल बातें हैं वो आपको बीच में पता लग जाएंगी। ये खोआ लिया हमने, सौ ग्राम खोआ लिया है। सौ ग्राम खोए के हिसाब से ही आपको बाकी सारे इंग्रेडिएंट्स बताएंगे। इस खोए को एक भारी तली वाली कढ़ाई में आपने लेकर हल्की आंच पर धीरे धीरे गर्म करना है। कढ़ाई लीजिए भारी, मोटे तले वाली तलाई ली कढ़ाई लीजिए। पतले तले वाली कढ़ाई में खोआ जल जाएगा, नीचे लग जाएगा और कुल्फी का सारा टेस्ट खराब हो जाएगा। भारी कढ़ाई में लीजिए खोआ, खोआ को पिघलाइए। देखिए पूरी तरह पिघल गया है खोआ। और अब एक ब्रेड पीस, सिर्फ एक ब्रेड पीस, उसके ब्राउन वाले किनारे आप निकाल दीजिए अलग, और बाकी जो वाइट पोर्शन है ब्रेड पीस का, इसके छोटे छोटे टुकड़े करके इस खोए में आपको डाल देने हैं। ये ब्रेड पीस हम डाल रहे हैं, ये ब्रेड पीस बर्फ के क्रिस्टल नहीं जमने देता। आपने अगर किसी ने घर पे कुल्फी बनाई हो, अक्सर कुल्फी कुल्फी नहीं बनती, वो जमा हुआ दूध बन जाता है, उसमें बर्फ होता है, बर्फ, दूध का बर्फ बन जाता है, कुल्फी नहीं बनती, दूध का बर्फ बन जाता है।
इसी से बर्फ से रोकने के लिए ये ब्रेड पीस मिलाया गया है। और इस ब्रेड पीस को आपने खोए के साथ बिल्कुल बढ़िया तरीके से मिला देना है, ब्रेड का पता ही ना चले कहाँ चला गया है। बहुत आराम से, धैर्य से, सब्र से ये काम होता है। हम बहुत फास्ट फॉरवर्ड करके आपको दिखा रहे हैं, जितना आप देख रहे हैं पाँच मिनट में ये सारा काम दस मिनट में हुआ हुआ है। अब धीरे धीरे इसमें दूध मिलाना, ये भी एक टेक्निकल पॉइंट है, सारा दूध एक साथ नहीं डालना, धीरे धीरे दूध इसमें मिलाना है। कड़छी से इसको रगड़ते हुए, देखिए कढ़ाई की दीवार पर रगड़ते रहना है आपको लगातार खोए को। और धीरे से दूध मिलाया, हल्का सा दूध मिलाया। सौ ग्राम खोए में तीन सौ ग्राम दूध है, और अगर खोआ आपका बढ़िया क्वालिटी का है, दूध आपका बढ़िया है, तब चार सौ ग्राम दूध भी इसमें आराम से डल जाता है। कड़छी से रगड़ते रहिए इसको और धीरे धीरे इसमें दूध आपको मिलाते रहना है। सारा दूध एक साथ डाल दिया, फिर वही होने वाला है क्या, फाइनल आपकी कुल्फी में खोआ नीचे बैठ जाएगा और ऊपर दूध का बर्फ बनेगा, ऊपर दूध दूध रह जाएगा, वो बर्फ के क्रिस्टल बन जाएंगे। इसलिए इस दूध और खोए को बिल्कुल धीरे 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 आराम आराम से मिला देना है। ये देखिए कढ़ाई पर रगड़ते हुए, कढ़ाई की दीवार पर इसको रगड़ते हुए मिलाना है। यहाँ खोया भी आप याद रखिए स्पेशल लीजिएगा, खोया आपको यहाँ लेना है रसगुल्लों वाला, हलवे वाला खोया नहीं लेना, रसगुल्ले वाला खोया बरी खोया होता है। ये धीरे धीरे इसकी दीवारों से, कढ़ाई से रगड़ते हुए दूध को और खोए को आपस में मिलाते रहना है। आराम आराम से दोनों को मिलाना है, धैर्य से मिलाना है, सब्र से मिलाना है। सब्र का फल मीठा ही नहीं होता, सब्र का फल बहुत tasty होता है। थोड़ा सा और दूध आपने डाला और फिर इसमें मिलाया। यूट्यूब पर अक्सर जो वीडियोस बनती है उसमें बहुत जल्दी जल्दी काम करते हुए दिखाते हैं और वो टेक्निकल पॉइंट्स बीच के रह जाते हैं। आप यूट्यूब पर देखकर कोई रेसिपी बनाते हैं, उसमें दिखाई देता है कुछ और और बनती है रेसिपी कुछ और, वो taste ही नहीं आ पाता, वो लुक ही नहीं आ पाता जो यूट्यूब पर दिखाते हैं, क्योंकि वो तेजी के साथ दिखाते हैं सारे काम। धीरे धीरे दूध को आपने मिलाते रहना है और इस खोए को रगड़ते रहना है कढ़ाई की पेंदी पे, कढ़ाई की दीवार पर। बिल्कुल दूध और खोआ एक साथ धीरे धीरे मिल जाएगा। ये दोनों अलग अलग नहीं रहने चाहिए, ये दोनों बिल्कुल एक जान बन जाने चाहिए, दूध और खोआ। अभी ये वीडियो बहुत फास्ट चल रही है, इससे भी ज़्यादा टाइम लगता है जितना आप अभी देखने में टाइम लगा रहे हैं, इससे कहीं ज़्यादा टाइम लगता है, दुगना तिगुना टाइम लगता है। और इस समय देखिए लौ बिल्कुल हल्की है, बिल्कुल मिनिमम पॉसिबल लौ पर ये काम हो रहा है और लगातार इसको चलाते भी रहना है।
धीरे धीरे इसको चलाते रहना, बीच बीच में कढ़ाई के किनारों पर लगा हुआ खोआ और दूध भी आपको नीचे ले लेना है। ये देखिए अब काफ़ी यूनिफॉर्म हो गया है पूरा का पूरा मिक्सचर। देखिए आप फील कर रहे हैं दूध और खोआ बिल्कुल एक हो गए। अब ये दूध और खोआ नहीं रहा, एक्चुअली ये गाढ़ा दूध हो गया। दूध ही खोए से गाढ़ा हो गया, खोए ने दूध को गाढ़ा कर दिया है और दूध यहाँ से ख़त्म हो गया। अब ये देखिए फ्लेम को आपने फुल कर देना है। एक बार खोआ और दूध आपने मिला दिया अच्छे से, फ्लेम को अब आपने फुल कर देना है। अब इसको धीरे धीरे पकाना है, चलाते रहना लगातार, बिल्कुल भी रिस्क मत लीजिएगा कढ़ाई के नीचे लग जाने का। हल्का सा भी ये कढ़ाई पर लग गया इसकी तली में जलन आ जाएगी, taste इसका ख़राब हो जाएगा। धीरे धीरे इसे चलाते हुए आपने इसे पकाते रहना है। और जब आपको लगे दूध का कच्चापन ख़त्म हो गया, ये देखिए अभी किनारों पर आप देखिए दूध वाइट है, दूध का वाइटनेस दिखाई दे रहा है किसके किनारों पर। जब ये वाइटनेस ख़त्म हो जाए, ये पूरा का पूरा मिक्सचर अब हल्का सा गुलाबी हो गया है, वाइटनेस दूध की बिल्कुल ख़त्म हो चुकी, किनारों तक ये गुलाबी गुलाबी दिखाई दे रहा है। अब ये हाफ कुक्ड हो गया। अब इस कंडीशन में यहाँ आपको इसमें इलायची डालनी है। सौ ग्राम मावा लिया था, तीन सौ ग्राम दूध लिया था, केवल दो इलायची इसमें काफ़ी रहेंगी। हरी इलायची के आपको छिलके तो डाल देने हैं दूध में, और बीज को बहुत बढ़िया कूट कर इसमें मिला देना है। ये देखिए इलायची सीड का पाउडर बनाकर आपने मिला देना है। बेटर हो कि आप इलायची सीड का पाउडर तभी बनाएं जब आप उन्हें यूज़ करें। अगर आप एक बार बना के रख देंगे कुछ दिन में उनका फ्रेगरेंस ख़त्म हो जाता है, इवेपोरेट हो जाता है उसके अंदर का एसेंशियल ऑयल। अब ये इसमें चीनी मिलाई है, सौ ग्राम खोया, तीन सौ ग्राम दूध और सौ ग्राम इसमें चीनी मिलानी है। चीनी मिलाने के बाद फिर से एक बार इसको अच्छे से उबाल लगाना है, चीनी का कच्चापन ख़त्म करना है, चीनी की अच्छी चाशनी पक जानी चाहिए इसके अंदर ही अंदर। लगातार इसको चलाते रहना, ध्यान रखिए लगातार इसको चलाते रहना है, बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है इसको तली में जल जाने का, लग जाने का। ये देखिए पूरा यूनिफॉर्म एक साथ हो चुका है, पूरा मिक्सचर एकदम यूनिफॉर्म है। उबाल आ रहा है, एक दो उबाल लगा लीजिए, चीनी पक जाएगी इतने टाइम में। अच्छे से इसको लगातार चलाते चलाते काम करना। ये देखिए अब और रंगत इसकी थोड़ी और रंगत सुनहरी सी हो गई है, पूरा पक चुका है। और इसे रूम टेम्परेचर पर आने तक आपने छोड़ देना है। रूम टेम्परेचर पर आने के बाद फिर से एक बार प्रॉपरली इसे मिक्स करना है।
और अब आपको इसको डाल देना एक एल्युमिनियम वेसल में। स्टील, प्लास्टिक या ग्लास में नहीं डालना है। स्टील में, प्लास्टिक में, ग्लास के बर्तन में कुल्फ़ी नहीं जमती। एल्युमिनियम लीजिए, या बेटर हो कि आपके पास कोई तांबे का बर्तन है, कलई किया हुआ तांबे का बर्तन, कलई किया हुआ, बिना कलई का नहीं, तांबे का बर्तन कलई किया हुआ हो तो और भी अच्छा रहेगा। एनीवे एल्युमिनियम वेसल में आप डालिए इसे और ओवरनाइट इसको फ्रिजर में रख देना। फ्रिज आपका मीडियम से हाई के बीच में होना चाहिए फ्रिज की स्पीड। फालूदा बनाते हैं। फालूदा बनाने के लिए एक स्टील पैन में आप पानी लीजिए, ढेर सारा पानी लीजिए, कम से कम डेढ़ दो लीटर। उबाल आने दीजिए। उबाल आने पर वर्मिसिली इसमें डाल दीजिए, जवे इसमें डाल दीजिए। दो मिनट के अंदर अंदर ही ये जवे देखिए पक गए हैं, ट्रांसपेरेंट हो गए हैं, सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल। दो मिनट भी नहीं लगते पूरे और ये जवे पूरी तरह से गल चुके हैं, पक चुके हैं। ढेर सारा पानी इसमें हमें लेना ही पड़ता है जब ये एक दूसरे के साथ चिपक जाएं। अब इस गर्म पानी को आपने ड्रेन कर देना। गर्म पानी इसमें से निकाल दीजिए गरम गरम में ही, और एक बड़े पतीले में, बड़े बर्तन में, बड़े भगोने में बहुत सारा पानी रखिए और इसे डाल दीजिए फलूदे को अब ठंडे पानी में। एकदम से इस फलूदे को ठंडा कर देना होता है। इसके बाद ये वाला पानी भी ड्रेन कर दीजिए आप। अभी भी थोड़ी गर्मी रह गई है इसमें, ये पानी भी ड्रेन कर दीजिए। और अब इसमें फ्रिज का ठंडा पानी आप डाल दीजिए। फ्रिज से एक एक लीटर की बोतल निकाल कर इसमें आप डाल दीजिए। ये फलूदा कितना लेना, सौ ग्राम की कुल्फी के साथ सौ ग्राम पचास ग्राम फलूदा होगा। फलूदा ढेर सारा आप चाहते हैं तो ज़्यादा लीजिए, नहीं तो कम ले लीजिए। ये देखिए एकदम बढ़िया हो चुका है। थोड़ा सा इसमें डालते हैं एक चम्मच केवड़ा, इसको बेहतरीन खुशबू देने के लिए। एक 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 देखिए जवाब बिल्कुल अलग है, पूरी तरह पका हुआ है, एक दूसरे से बिल्कुल नहीं चिपका हुआ। यही खूबसूरती है इसकी। ये फ्रिज में से निकाला, एक दिन पहले रखा था, बढ़िया टाइट जमी हुई है। देखते हैं इसे आप काटते हैं, सीधे चम्मच से काट काटना है। वेरी नाइस। ये देखिए ध्यान से, ऊपर की सरफेस से लेकर तली तक बिल्कुल यूनिफॉर्म है, जैसा ऊपर है वैसे ही तली तक है, कहीं इसमें नॉन यूनिफॉर्मिटी नहीं है। ऐसा नहीं कि मावा नीचे बैठा हो और दूध ऊपर रह गया हो, बिल्कुल पूरा एक साथ नीचे तक एक साथ जमा हुआ है। सर्विंग बाउल में इसे लगा दीजिए। बहुत तेजी के साथ काम करना होता है, ऊपर फैन ना चल रहा हो। और अब एक चाय छलनी में अपने जवे लीजिए, ये फलूदा अच्छे से पानी निचोड़ दीजिए, पानी बहुत बढ़िया तरीके से झाड़ दीजिए, अदरवाइज इसका ये पानी कुल्फी को तुरंत पिघला देगा। आराम से कुल्फी के ऊपर आपने ये फलूदा डाल दिया। ओहो हो हो हो, अभी इसे खूबसूरती निखरने लगी है इसकी। और इसकी खूबसूरती में चार चांद लगाने के लिए इसके ऊपर डाल देते हैं शरबत रूह अफ़ज़ा। मैं हमदर्द का पब्लिसिटी नहीं कर रहा हूँ, लेकिन ये रूह अफ़ज़ा वाकई इसको खुशबू और जायका बेहतरीन कर देता है। बादाम लगाते हैं, और लगाते हैं इसके ऊपर चिरौंजी। चिरौंजी एक बहुत ही बढ़िया गार्निशिंग एजेंट है, खूबसूरत लगता है इसको। पिस्ते की हवाइयाँ। और अब आपकी ये कुल्फ़ी बिल्कुल रेडी है। लगता है ना कि अभी मोबाइल से निकलकर बाहर आ जाए, खा लें। और बिल्कुल मुझसे, मेरी भी यही हालत है, अब सब्र नहीं हो रहा, वीडियो शीडियो बनेगी बाद में। अब तो मैं इसको पहले खाने वाला हूँ, इसको टेस्ट करने वाला हूँ। हट जाओ जी मेरे बीच में से, हट जाओ मेरे और कुल्फ़ी के सामने से हट जाओ अब। आ हा हा हा, क्या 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 है कुल्फ़ी, चम्मच लिया, जल्दी से देखूँ इसको क्या taste बना है। ओ हो हो, आहा हा, मज़ा आ गया। आज तो सारे नाई हलवाई शेफ और खानसामे फेल कर दिए बिल्कुल। हूँ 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 हूँ, क्या मज़ा है, क्या taste है। आप भी बनाइए और मेरी तरह इतराते हुए खाइए इसे। वास्तव में ये इतराने लायक Dish है, वास्तव में ये एक ऐसी Dish है जिस पर आप फख्र करेंगे अब बनाने के बाद। दोस्तों और भी बहुत सारी डिशेज हैं। ये है फीरनी, बड़ी जायकेदार बड़ी प्यारी Dish होती है। और ये है ब्रेड, अंडे वाली मीठी ब्रेड, बहुत ही tasty Dish है। इसे आप सुबह के नाश्ते में बना सकते हैं, शाम की टी पर बना सकते हैं। ये देखिए क्या इसकी खूबसूरती है, हाँ हाँ, गोल्डन ब्राउन और बिल्कुल सॉफ्ट। बनाते रहिए, खाते रहिए, खिलाते रहिए, खुशियाँ बांटते रहिए। और हाँ, चैनल सब्सक्राइब भी कर दीजिए और अपने आस पड़ोस दोस्तों से भी सब्सक्राइब करा दीजिए। शुक्रिया।